हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि केंद्रीय मंत्रिमंडल जो है वो शपथ ले रहा है आज और भारत सरकार, भारत में एक नई सरकार बन रही है। चूंकि ये सरकार एक गठबंधन की सरकार होने वाली है तो इसमें मंत्रियों के नामों और पदों को लेकर काफी मोलभाव चल रहा है, ऐसा आप आमतौर पर अखबारों में पढ़ रहे होंगे। तो ऐसे में आप सबके सामने एक प्रावधान को जानना बहुत जरूरी हो जाता है भारतीय संविधान के, जो कि भारत सरकार में या किसी भी राज्य की सरकार में कुल कितने लोग मंत्री बनाए जा सकते हैं उस पर एक सीमा तय करता है, और यह आता है हमारा इक्यानबेवां संविधान संशोधन। तो ये संविधान संशोधन क्यों हुआ, इसका बैकग्राउंड क्या है, ये क्यों किया गया, क्या वो सीमा है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा बस अगले पांच मिनट में। लेकिन उसके पहले आपको बता देता हूं कि भाई कल से शाम 6 बजे, 10 तारीख शाम 6 बजे से हमारा P2I बैच शुरू हो रहा है। एजे लाइव कोड लगा के सत्ताईस नौ सौ निन्यानवे में आप इससे जुड़ सकते हैं। रोज 3 घंटे की live class, mentorship, daily practice questions pre और मेंस के, मेंस के क्वेश्चंस का आपको समाधान मिलेगा, आपको इनको हम पूरा आपको उसमें फीडबैक देंगे। प्री और मेंस की टेस्ट सीरीज 18 किताबें आपके घर पे, और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो मेंस की तैयारी के लिए आपको दिल्ली बुलाया जाएगा। आपका रहना, खाना, पढ़ना सब कुछ इसी खर्चे में शामिल होगा। तो आज ही आप एजे लाइव कोड लगा के इस बैच से जुड़ जाइए। चलिए देखिए, तो भाई भारत की राजनीति में आमतौर पे यह माना जाता है कि हालांकि अब तो पिछले काफी वर्षों से हमारे यहां एक पार्टी की सरकार रही है, लेकिन आमतौर पे एक जमाना था जब जोड़ तोड़ बहुत कॉमन था कि भाई चुनाव में किसी को बहुमत नहीं आता था, फिर अलग-अलग दल आपस में बातचीत करते थे, मिली-जुली सरकार बनाते थे, और ऐसे में नेगोशिएशन पॉइंट होता था मंत्री पद, कि भाई मंत्री कितने लोगों को बनाया जाएगा। तो भारत में दो ऐसे बड़े इंसिडेंट हुए। एक हुआ बिहार में लालू प्रसाद जी द्वारा, जब बिहार में एक बार लालू प्रसाद यादव ने अपने मंत्रिमंडल में कुल 74 लोगों को मंत्री बना दिया। बिहार में इन्होंने कुल 74 लोगों को मंत्री बना दिया, जो कि एक राज्य के परिप्रेक्ष्य से बहुत बड़ी संख्या थी। उसका कारण यह था कि उनके विधायकों में असंतोष था, बहुत लोग मंत्री बनना चाहते थे, तो उन्होंने सबको ही बना दिया। उससे भी बड़ा एक बार क्या हुआ, जब उत्तर प्रदेश में कल्याण सिंह सरकार अल्पमत में आ गई और उन्होंने विपक्षी दलों में तोड़फोड़ करके उनके विपक्षी दलों के टुकड़े कराए। कांग्रेस पार्टी में से एक जनतांत्रिक कांग्रेस निकलवा दी, इस प्रकार की विपक्षी दलों में उन्होंने टुकड़े कराए और उन टुकड़ों में जिन विधायकों ने विपक्षी दलों से बगावत की उन सबको ही मंत्री बना दिया। और इस तरह से कल्याण सिंह की सरकार में, अगर मेरी मेमोरी सही है तो मेरे ख्याल से 95 मंत्री थे, जहां तक मुझे याद है।
तो आप इस तरह से सोच सकते हैं कि एक राज्य में उस समय एक, एक, एक जोक चलता था, एक चुटकुला चलता था कि लखनऊ में अगर आप थूक रहे हैं तो सोच कर थूकिए, क्योंकि हर दूसरा आदमी मंत्री है, कहीं किसी मंत्री पर ना गिर जाए। तो इस प्रकार का कुछ पचानवे या नब्बे से ऊपर मंत्री थे कल्याण सिंह साहब की सरकार में। तो उस समय फिर इस बात को लेकर एक संवैधानिक विमर्श शुरू हुआ कि यार ये तो प्रशासन के हित में नहीं है कि भाई इतने इतने मंत्री, मैं याद है क्योंकि मैं उत्तर प्रदेश से हूं इसलिए मुझे याद है कि कल्याण सिंह की सरकार में जब ये नब्बे प्लस मंत्री बने थे तो सचिवालय में इतने मंत्रियों के बैठने की जगह तक नहीं थी। तो आपने क्या किया था, जो मंत्रियों के फ्लैट थे, जो उनके घर थे, उसी में आपने सचिवालय खोलने शुरू कर दिए थे, क्योंकि मंत्रियों के बैठने की जगह नहीं है, इतने मंत्रियों के पास तो ऑफिस नहीं है, इतने तो राज्य में सचिव स्तर के आईएएस अफसर नहीं थे जिनको इनका सचिव बनाया जा सके। तो बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम हुई। और ये, ये देखिए राज खजाने पर भी अननेसेसरी बोझ है। तो इस, इस पूरी प्रवृत्ति को नियंत्रित करने के लिए दलों में विचार विमर्श हुआ और 2003 में संविधान में इक्यानबेवां संशोधन लाया गया। इक्यानबेवां संशोधन भारत के संविधान में लाया गया 2003 में। और इस 2003 के इक्यानबेवें संशोधन से क्या किया गया कि राज्यों में या फिर केंद्र में दोनों जगह जो भी चुना हुआ सदन होगा, यानी कि हम बात कर रहे हैं केवल लोकसभा की और विधानसभा की, याद रखिएगा राज्यसभा और विधान परिषद के लोग भी मंत्री बन सकते हैं, उस पर कोई मनाही नहीं है, है ना। आप जानते ही हैं राज्यसभा के पीयूष गोयल जी मंत्री थे अभी तक, अब इस बार हालांकि चुने गए हैं लोकसभा में। अश्विनी वैष्णव साहब राज्यसभा में हैं, निर्मला सीतारमन जी राज्यसभा में हैं, तो ये लोग मंत्री बन सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई रोक टोक नहीं है। लेकिन तब भी इस संशोधन के तहत क्या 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 कहा गया कि जो भी चुना हुआ सदन होगा, यानी कि जनता द्वारा सीधे चुना हुआ सदन जो होगा, यानी कि लोकसभा या फिर विधानसभा, केंद्र के मामले में लोकसभा, राज्य के मामले में विधानसभा, उसकी कुल सदस्यता के 15% से अधिक मंत्री नहीं बन सकते हैं। यह बात क्लियर हुई। और इसमें प्रधानमंत्री को इंक्लूड करके, यानी कि आप ये मान लीजिए कि भाई अगर इस समय लोकसभा में पांच सौ तिरालीस सदस्य हैं तो इसका 15% कितना हो गया? इसका 15% हो गया इक्यासी दशमलव चार पांच, यानी कि इक्यासी। तो वर्तमान नरेंद्र मोदी सरकार जो बनेगी उसमें मोदी को इंक्लूड करके प्रधानमंत्री को समावेशित करने के बाद भी इक्यासी से ज्यादा मंत्री नहीं हो सकते हैं, यानी कि मोदी जी के अलावा अस्सी से ज्यादा लोगों को वो मंत्री नहीं बना सकते हैं। यह बात क्लियर हो गई। तो इस बात को समझने की आवश्यकता है कि इक्यासी तक मंत्री बनाने की सीमा केंद्र सरकार के पास है।
यह सीमा सारी राज्य सरकारों पर भी लागू होती है, याद रखिएगा। यह सीमा जो है सभी राज्य सरकारों पर है कि वो 15% से अधिक मंत्री नहीं बना सकते। एक अपवाद इसमें किया गया है क्योंकि कुछ राज्यों की विधानसभा बहुत ही छोटी होती है, तो उन राज्यों के लिए यह किया गया है जहां पर विधानसभा बहुत छोटी है, सदस्यता बहुत कम है विधानसभा की। जैसे आपने देखा होगा पूर्वोत्तर के कुछ राज्यों में मात्र 40-40 सदस्य होते हैं, तो 15% तो खाली 5 मंत्री हो गए मुख्यमंत्री के अलावा। तो जहां पर विधानसभा छोटी है वहां पर 12 सदस्य जो है वो तय किए गए हैं कि 12 सदस्य, 12 सदस्य तक आप बना सकते हैं। कुल मिला के 12 सदस्य तक बन सकते हैं जहां पर विधानसभा छोटी है, ठीक है। लेकिन अगर विधानसभा जो है वो बड़ी है तो 15% की सदस्यता से ज्यादा, कुल सदस्यता के 15% से ज्यादा लोगों को आप मंत्री नहीं बना सकते हैं। यह प्रावधान किया गया है। यह प्रावधान इसलिए किया गया ताकि जो सरकार का आकार है, देखिए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में, लोक प्रशासन में यह माना जाता है कि सरकार प्रभावी होनी चाहिए, बड़ी नहीं, है ना। ये आपने देखा होगा प्रधानमंत्री मोदी ने भी अपने पहले कार्यकालों में कहा था कि we want to give minimum government maximum governance, कि हम छोटी सरकार बनाना चाहते हैं जो कि बहुत ज्यादा काम करे, ठीक है। तो सरकार के आकार को अननेसेसरीली, अवांछित तरीके से बढ़ाने से रोकने के लिए यह काम किया गया। याद रखिएगा ये 81 सदस्यों की जो सीमा है या 15% सदस्यों की जो सीमा है, इसमें कोई ऐसा बंटवारा नहीं है कि कैबिनेट में कितने लोग जाएंगे या फिर राज्य मंत्री कितने लोग बनेंगे, ऐसा कोई बंटवारा नहीं है। यानी कि आप कित-, आप चाहें तो सभी को कैबिनेट मंत्री बना सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। राज्य मंत्री कितने होंगे, और राज्य मंत्री जो होते हैं वो भी दो प्रकार के होते हैं, स्वतंत्र प्रभार और आपका राज्य मंत्री, ठीक है। ये भी आपको बताए देता हूं। और जो आखिरी होता है वो होता है उपमंत्री, जो कि भारत में आमतौर पे कम बनता है। तो कैबिनेट मंत्री क्या होता है, इसको आप ऐसे समझिए कि अगर कोई एक विभाग है तो उस विभाग का इंचार्ज जो होता है, उस विभाग का सर्वोपरि होता है एक कैबिनेट मंत्री, ठीक है। अब उस कैबिनेट मंत्री के अधीन 1 2 3 कितने भी राज्य मंत्री हो सकते हैं। तो राज्य मंत्री जो होते हैं ये कैबिनेट मंत्री उनका बॉस होता है। ये बात स्पष्ट हुई। कई बार इनके नीचे, वैसे उपमंत्री भारत में बनते नहीं हैं, लेकिन कई बार कैबिनेट मंत्री के नीचे आप उपमंत्री भी बना सकते हो, ये भारत में आमतौर पे बनते नहीं हैं। लेकिन कई बार क्या होता है, किसी विभाग में आप कैबिनेट मंत्री बनाते ही नहीं हो। आप क्या करते हो, सीधे बस एक राज्य मंत्री बनाते हो और उसको आप स्वतंत्र प्रभार दे देते हो। यानी कि ये मंत्री जो है ये अपने विभाग का मालिक माना जाता है कैबिनेट मंत्री की तरह, लेकिन बस ये कैबिनेट की बैठकों में शामिल नहीं होता, कैबिनेट का सदस्य ये नहीं होता। तो आमतौर पे कई सारे विभाग कई बार इसको हम कहते हैं राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार का।
कि कुछ विभाग जो है वो राज्य मंत्री को दिए जाते हैं जो कि स्वतंत्र प्रभार पे होता है, यानी कि उसके ऊपर उसका बॉस कोई भी कैबिनेट मंत्री नहीं है, वो सीधे प्रधानमंत्री को ही रिपोर्ट करता है। ठीक है, चलिए तो अभी के लिए इतनी ही जानकारी है। इस मामले में जो भी नई जानकारी आएगी वो मैं आपको मुहैया कराऊंगा। तो आपको जाते जाते एक बार दोबारा से बता दूं कि हमारा P2I बैच जो है 10 तारीख से शुरू हो रहा है शाम 6 बजे से। तो जो लेट एकदम आखिरी मोमेंट ज्वाइन करने वाले लोग हैं भाई आप भी जुड़ जाओ, आप किस चीज का इंतजार कर रहे हो। एजे लाइव कोड लगा के सत्ताईस नौ सौ निन्यानवे में जुड़ सकते हो। रोज 3 घंटे की live class, mentorship, daily practice questions pre और मेंस के, मेंस के क्वेश्चंस का आपको समाधान मिलेगा, आपको जो है चेक करके मार्क्स मिलेंगे, फीडबैक मिलेगा। प्री मेंस की टेस्ट सीरीज, 18 प्रिंटेड किताबें आपके घर पे, और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो मेंस की तैयारी के लिए आपको दिल्ली बुलाया जाएगा। आपका रहना, खाना, पढ़ना सब कुछ इसी खर्चे में समावेशित होगा। ये सब आपको मिलेगा अगर आप हमारे P2I बैच से जुड़ते हैं। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.